दो हजार अठाईस में अंतरिक्ष में भारत बनाएगा अपना घर, प्रित्वी का हर रोज लगेगा चक्कर, जानिये स्पेस स्टेशन बनने से क्या क्या होंगे फाइदे। इंडियन स्पेस रिसर्च और्गिनाईजेशन ने दो हजार अठाईस तक भारत का पहला इंटरनेशन स्पेस स्टेशन लॉंच करने का एलान किया है। भारत ने पिछले देड़ दशक में स्पेस सेक्टर में बड़ी काम्याबी हासिल की है। चंद्रमा पर लैंडर उतारना हो या फिर मंगल ग्रह तक मिशन पहुचाना या फिर धेरो सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में भेजना। भारत में हर साल स्पेस में बड़त ही हासिल की है और अब उसका मकसद स्पेस में अपना घर्यानी स्पेस स्टेशन बनाना है। इसरो अध्यक्ष एस सोमनात ने बताया है कि स्पेस स्टेशन के शुरुवाती मॉड्यूल को कब लॉंच किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि अगले पांच सालों के भीतर यानी दो हजार अठाईस तक इंटरनेशन स्पेस स्टेशन के हमारे शुरुवाती मॉड्यूल को और्बिट में पहुचा दिया जाएगा। पहला मॉड्यूल आठ टन वजन वाला होगा। उन्होंने कहा कि भारत अमरित काल के भीतर की अपना भारत स्पेस स्टेशन स्थापित करना चाता है। ऐसे में आईए जानते हैं कि स्पेस स्टेशन से देश को क्या फाइदा होने वाला है। किन देशों के पास हैं स्पेस स्टेशन? स्पेस में अभी दो स्पेस स्टेशन है। इसमें से एक चीम का तियानगोंग स्पेस स्टेशन है, जबकि दूसरा इंटरनेशन स्पेस स्टेशन है जिसे दरजन भर देशों ने मिलकर तैयार किया है चीन का तियांगोंग स्पेस स्टेशन दो हजार बाईस से ही ओपरेशनल है वर्तमान में इस पर तीन एस्टोनोट्स भी मौजूद है ये प्रिथवी से 450 किलोमीटर की उंचाई पर चक्कर लगा रहा है चीन ने पहले भी दो अस्थाई स्पेस स्टेशन तियांगोंग एक और तियांगोंग दो को और्बिट में भेजा था अगर इंटिनेशन स्पेस स्टेशन की बात करें तो ये प्रसिद्ध स्पेस स्टेशन है अमेरिका की स्पेस एजनसी नासा, रूस की रोसको मोस, जापान की जाकसा, यूरोप की ESA और कनाडा की CSA ने मिलकर इस स्टेशन को तयार किया ये सभी मिलकर ISS को कंट्रोल करती है ISS को 1998 में लौँच किया गया था ये प्रिथ्वी से 400 किलोमीटर उपर चक्कर लगा रहा है स्पेस में भेजा गया ये इंसान का बनाया सबसे बड़ा स्ट्रक्चर है भारत के स्पेस स्टेशन से क्या फाइदे होंगी? प्रिथ्वी के ऊपर भारत स्पेस स्टेशन होने से हमें 24 घंटे धरती की तस्वीरे क्लिक करने का मौका मिलेगा इसके जरिये देश को जलवायू परिवर्तन, प्राकृतिक घटनाओं की समझ, ज्वाना मुखी विसफोट की जानकारी और रोशनी से होने वाले प्रदूशन के बारे में पता चलेगा मौसम में होने वाले बदलाव का भी उपर से ही पता चलेगा स्पेस स्टेशन पर कई तरह के साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट किये जा सकेंगे माइक्रोब्स पर रिसर्च करना होगा या किसी बीमारी को स्पेस के वातावर्ण में समझना हो या फिर इंसानी शरीर किस तरह के काम करता है ये सब हमें Space Station पर बहतर धन से समझने में मदद मिलेगी Space में पौधे उगाने जैसे काम भी किये जाएंगे Space Station होने का एक बड़ा फाइदा ये होगा कि ये हमारी आने वाली पीडियों को Space सेक्टर में करियर बनाने के लिए प्रेरित करेगा Space Station में मौझूद Astronauts भारतिय छात्रों से बात कर पाएंगे और उन्हें motivate कर पाएंगे अंतरिक्ष में इसकी मौझूदगी वहां बढ़ती हमारी धाक को भी दिखाने का काम करेगी Space Sector में काम करने वाले भारतिय बिजनेस, रिसर्चर्स और वैज्ञानिकों को अगर कोई टूल टेस्ट करना होगा तो वो उसे Space Station पर भेज पाएंगे इसके जरीए किसी भी Space Product को भैतर करने में मदद मिलेगी आने वाले वक्त में वैसे भी Space Sector काफी बूम करने वाला है एस्टोनोट्स को अंतरिक्ष में भेजना होगा तो भारत इसमें उनकी मदद कर पाएगा ये ठीक ऐसा ही होगा जैसे जापान कनाड़ा के एस्टोनोट्स ISS पर जाकर ठहरते हैं भारत भविश्य में चंद्रमा और मंगल ग्रह पर भी इंसानों को भेजने का विचार कर रहा है ऐसे में पृत्वी के बाहर ये उन एस्टोनोट्स के लिए एक बेस कैम का भी काम करेगा अभी भारतिय एस्टोनोट्स को स्पेस में भेजने की भी तैयारी चल रही है